तो आज हम कर रहे हैं बेसिक कलर करेक्शन। तो चलिए चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ बेसिक कलर करेक्शन कैसे करते हैं। पहले तो आपको जाना है विंडोज़ में, विंडोज़ वर्क स्पेस, वर्क स्पेस में जाके आप सेलेक्ट कर सकते हो कलर करेक्शन पे। जैसे ही आप कलर करेक्शन पे सिलेक्ट करोगे तो आपके सामने ये वाले पैरामीटर्स यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। तो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे एक्सपोजर पे काम करना है, एक्सपोजर मैं कम कर देता हूँ, कॉन्ट्रास्ट इसका बढ़ा देता हूँ, थोड़ा सा शाडोज इसका कम करना है मुझे, वाइट्स थोड़े कम करना है और ब्लैक्स जो है वो माइनस की तरफ खींचना है। तो आप देख सकते हो इसका जो बेसिक कलर करेक्शन है यहाँ पे आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। फिर आपको करना है इसका सैचुरेशन प्लस वन ट्वेंटी पे और थोड़ा सा शाडो और मैं इसका बढ़ाना चाहूँगा और थोड़ा वाइट्स इसका कम करना चाहूँगा क्योंकि जो अपना बैकग्राउंड है वो पूरा वाइट है, तो मैंने यहाँ पे वाइट्स इसके कम कर दिए हैं। फिर जाऊँगा क्रिएटिव्स में, क्रिएटिव्स में जाके आप देख सकते हो आपके सामने इनबिल्ट प्रीमियर के बहुत सारे लट्स हैं, उसको आप कैसे यूज़ कर सकते हो या आप नए भी लट्स इसमें ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैं इनबिल्ट प्रीसेट यूज़ करने से ज़्यादा प्रेफर करता हूँ थर्ड पार्टी प्रीसेट यूज़ करना, तो मैं यहाँ पे ब्राउज़ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे सिने फोर का जो लट्स है मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो लुक्स में यहाँ पे, अ, सिने फोर है और इसको मैं थोड़ा कर देता हूँ कम। जैसे ही मैं कम कर देता हूँ तो आप देख सकते हो एक बहुत ही बढ़िया और बहुत ही, अ, बेहतरीन यहाँ पे एक लुक है वो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से क्रिएट हुआ है। थोड़ा बहुत एक्सपोजर मेरे को बढ़ाना पड़ेगा और थोड़ा सा इसको ब्लू की तरफ इसका टेम्परेचर खींचना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आफ्टर बिफोर आपके सामने मैं शो करता हूँ, जो मेरा फाइनल आफ्टर बिफोर है यहाँ पे यहाँ क्रिएट हुआ है बहुत ही अच्छे से। तो इसी तरीके से आप यूज़ करके आपका जो कलर करेक्शन है बहुत ही ईजी और बहुत ही अच्छे वे से कर सकते हो। Thank you for watching. ऐसे और वीडियोस के लिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, फॉलो कीजिए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।